कश्तियां बदलने की जरूरत नहीं, दिशा को बदलो तो किनारे खुद ब खुद बदल जाते हैं। देखिए, इस लाइन को समझने की कोशिश कीजिए कि आपके जो पढ़ने का अंदाज है उस अंदाज को बदलिए, क्योंकि आप बार-बार एक चीज को यदि पढ़ते हो तो वो आपके दिमाग में सेट अच्छे तरीके से होने वाली है। तो यहां पर हम उसी अंदाज की यहां पर बात करने वाले हैं और उसी अंदाज से आपको मैं यहां पर टॉपिक वाइज जो आपकी जीके है उसको हम कवर कर रहे हैं। शानदार जबरदस्त क्लासेज हमारी रेगुलर आपको इस चैनल पर मिल रही है, तो इस तरीके से पढ़िए ताकि पढ़ने का फायदा आपको मिले। ये नहीं है कि पढ़ लिया और फिर उसको छोड़ दिया, फिर वो आपको याद नहीं रहता। तो यहां पर आज की जो हमारी क्लास होने वाली है वो हिस्ट्री का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, अगला टॉपिक है गुप्त साम्राज्य, जिससे महत्वपूर्ण प्रश्न जो बनते हैं वो सब हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आप लास्ट तक बने रहिए, इस क्लास को पढ़कर आपको मजा आने वाला है, ये मेरा आपसे वादा है। तो शुरुआत करते हैं हमारे पहले प्रश्न से। तो देखिए, पहला प्रश्न आपके सामने कि इनमें से किसे भारत के नेपोलियन के नाम से जाना जाता है। एक इजी सा प्रश्न है जो हमेशा आपके इर्द गिर्द घूमता है कि भारत के नेपोलियन की संज्ञा किसे दी गई थी या फिर भारत के नेपोलियन के नाम से किसे जाना जाता है। जब भी गुप्त साम्राज्य या गुप्त वंश से संबंधित हम टॉपिक उठाते हैं तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके सामने जरूर आता है। तो भारत के नेपोलियन की जो संज्ञा है ना, वो दी गई थी समुद्रगुप्त को। ऑप्शन बी यहां पर क्या होगा, करेक्ट होगा। सबसे पहले बात आती है कि भारत के नेपोलियन की संज्ञा समुद्रगुप्त को किसने दी थी, तो ये पॉइंट यहां पर नोट कर लेना, विसेंट स्मिथ ने कहा था। किसने कहा था? विसेंट स्मिथ ने समुद्रगुप्त को, जो कि गुप्त वंश का एक शासक था, उसने भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी थी। साथ ही बात करें समुद्रगुप्त की जो विजय है, जो इन्होंने विजय प्राप्त की थी, तो इन विजयों का जो उल्लेख है वो प्रयाग प्रशस्ति में है। किसमें है? प्रयाग प्रशस्ति में। और इसी प्रयाग प्रशस्ति में सौ युद्धों का विजेता बताया है किसको? समुद्रगुप्त को। कितने युद्धों का? सौ युद्धों का विजेता बताया है। ठीक है, यहां पर गुप्त वंश के बारे में जो चीजें हैं वो मैं आपको बता रहा हूं। ऐसा कोई भी प्रश्न आपका नहीं रहने वाला जो एग्जाम में पूछा जाए और आप उसको यहां से पढ़कर सही नहीं करके आओ। ठीक है, तो पहला प्रश्न आपका आपके सामने क्लियर हो चुका है कि भारत के नेपोलियन की जो संज्ञा है वो किसे दी गई थी? समुद्रगुप्त को दी गई थी। किसने दी थी? विसेंट स्मिथ ने। और समुद्रगुप्त की जो विजय है, जो भी उन्होंने विजय हासिल की थी, जो उन्होंने जीत हासिल की थी, उसका जो वर्णन है वो किस में है? प्रयाग प्रशस्ति में।
वर्णित है। और प्रयाग प्रशस्ति में ही समुद्रगुप्त को सौ युद्धों का क्या बताया है? विजेता बताया है। तो चीजें क्लियर। चलिए अगला प्रश्न देखिए, और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और उस प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया है कि उस महान व्यक्ति का नाम बताइए जिसे भारत में बीजगणित के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। उस भारतीय महान व्यक्ति कौन था? वो भारतीय महान व्यक्ति कौन था जिसने बीजगणित के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया था? तो वो कौन थे? आर्यभट्ट थे। ऑप्शन डी क्या होगा? करेक्ट होगा। देखिए गुप्त वंश के समय हम आर्यभट्ट से संबंधित प्रश्न क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि गुप्त काल के समय ही, किस समय? गुप्त काल के समय ही एक तो शून्य का सिद्धांत, दो ध्यान रखने हैं, शून्य का सिद्धांत, ठीक है, और एक आपका है दशमलव प्रणाली, दशमलव प्रणाली। शून्य का सिद्धांत और दशमलव प्रणाली का विकास हुआ था किस काल में? गुप्त काल में ही हुआ था, ठीक है। किसने किया था? आर्यभट्ट ने। साथ ही आर्यभट्ट के बारे में यदि हम बात करें तो इन्होंने चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण पढ़े होंगे आपने, चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण। तो चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण की वैज्ञानिक व्याख्या भी की थी। क्या की थी? वैज्ञानिक व्याख्या किन्होंने की थी? आर्यभट्ट ने की थी, जो भारत के एक महान थे, जिन्होंने बीजगणित के क्षेत्र में भी क्या किया था? महत्वपूर्ण योगदान दिया था। इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी थी जिसका नाम था आर्यभट्टियम। क्या नाम था? आर्यभट्टियम। ये भी आपको ध्यान रखना है। आर्यभट्ट से संबंधित ये चार पांच पॉइंट हैं कि उन्होंने शून्य का सिद्धांत, दशमलव प्रणाली, और ये एक और चीज इसको इस प्रकार से भी ध्यान रखना है कि शून्य का सिद्धांत और दशमलव प्रणाली का जो विकास हुआ है वो किस काल में हुआ है? गुप्त काल में। किस काल में? गुप्त काल में। आर्यभट्ट के द्वारा लिखित जो पुस्तक है उसका नाम है आर्यभट्टियम। और आर्यभट्ट ने क्या किया था? चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण की वैज्ञानिक व्याख्या की थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। चंद्रगुप्त द्वितीय ने गुप्त साम्राज्य का रिक्त स्थान ईस्वी में गुजरात तक विस्तार कर लिया था। जो चंद्रगुप्त द्वितीय था ये गुप्त वंश का एक शासक था, ठीक है। इन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। किसकी उपाधि? विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी, यह आपको ध्यान रखना है, ठीक। विक्रमादित्य की उपाधि किन्होंने धारण की थी? गुप्त वंश का एक शासक था, नाम था विक्रमादित्य, सॉरी चंद्रगुप्त द्वितीय, उन्होंने धारण की थी विक्रमादित्य की उपाधि। अब प्रश्न क्या पूछ रहा है कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने गुप्त साम्राज्य का कौन सी ईस्वी तक गुजरात तक विस्तार कर लिया था? तो 390 ईस्वी तक। ऑप्शन बी यहां पर क्या होगा? करेक्ट होगा। देखिए लगभग की बात करें तो 380 ईस्वी में, राजगद्दी पर बैठा था कौन? चंद्रगुप्त द्वितीय, जिन्होंने धारण की थी विक्रमादित्य की उपाधि, जो कि एक गुप्त वंश का शासक था। और इनके समय जो गुप्त शासन है, शासनकाल था, वो किस पर था? उत्कर्ष पर था। कहने का मतलब अपने चरम पर था। एक महान राजा थे ये गुप्त वंश के। चलिए अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन चंद्रगुप्त द्वितीय के नौ रत्नों में से एक थे? जो चंद्रगुप्त द्वितीय था, जिनके बारे में हमने अभी बात की कि 380 ईस्वी में राजगद्दी पर बैठा था, और यहां पर आपसे उससे रिलेटेड एक और प्रश्न निकल कर आया है, जो कि ये है कि उनके नौ रत्न थे, नौ रत्न थे, ठीक है, और उनमें से इन चार ऑप्शनों में एक व्यक्ति उन नौ रत्नों में से है, और वो कौन सा है? इस प्रश्न का आप जवाब जब दे सकते हैं जब आपको पता हो कि उन नौ रत्न कौन थे चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। तो आपका आंसर यहां पर होगा वराह मिहिर। ऑप्शन ए क्या होगा? करेक्ट होगा। ऑप्शन ए क्या होगा? करेक्ट होगा। अब देखिए चंद्रगुप्त द्वितीय के जो नवरत्न थे ना, उनके बारे में हम बात करते हैं। एक तो आपके कालिदास थे, कौन थे? कालिदास, ठीक है। दूसरे आपके धन्वंतरी थे, तीसरे आपके क्षपणक थे, क्या नाम है? क्षपणक। चौथे थे अमर सिंह, और पांचवें के बारे में बात करें तो पांचवा नाम था शंकु नाम था, और छठे थे वेताल भट्ट। कौन थे? वेताल भट्ट दो थे, वो छठे थे, और एक वराहमिहिर, ठीक है। ये क्या थे? नवरत्न थे। किसके दरबार में थे ये? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखने हैं कि कौन-कौन से यहां पर नवरत्न थे, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम, जो महत्वपूर्ण थे वो मैंने आपको बता दिए, जिनसे एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं वो आपके सामने, जो कि इंपॉर्टेंट है, और यहां पर आपको ऑप्शन में मिला है वराहमिहिर। चलिए अगला देखिए, अगला है कि प्रशस्ति में किस राजवंश के शासकों ने अपनी उपलब्धि लिखी थी? प्रशस्ति, देखिए अभी हमने बात की थी जब समुद्रगुप्त से संबंधित प्रश्न पढ़ा था तो एक प्रयाग प्रशस्ति के बारे में बात की थी। उस प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त की जो विजय थी, जो उन्होंने विजय हासिल की थी, उनके बारे में वर्णन था। और यहां पर आपसे क्या पूछा है कि प्रशस्ति में किस राजवंश के शासकों ने अपनी उपलब्धि लिखी थी, तो किस वंश के? गुप्त वंश के शासकों ने। ऑप्शन बी यहां पर क्या होगा? करेक्ट होगा। देखिए जो शासक थे ना गुप्त वंश के, उनकी जो उपलब्धियां थी, जो भी उपलब्धियां वो धारण करते थे कि उन्होंने ऐसा काम कर दिया, उन्होंने ये जीत हासिल कर ली, उनका जो वर्णन था ना वो प्रशस्तियों में करते थे। किस में करते थे? प्रशस्तियों में करते थे। कहने का मतलब प्रशस्तियों में गुप्त वंश के जो शासक थे वो अपनी उपलब्धियों का वर्णन करते थे। यहां पर बात करें गुप्त वंश का संस्थापक जो कि हमें पता होना चाहिए कौन था? श्रीगुप्त। गुप्त वंश का जो संस्थापक था वो श्रीगुप्त था, लेकिन जो वास्तविक संस्थापक माना जाता है वो है आपका चंद्रगुप्त प्रथम। कौन था? चंद्रगुप्त फर्स्ट, जिन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। किसकी उपाधि धारण की थी? महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। देखिए यहां पर तीन चीजें हैं। संस्थापक के बारे में बात कर ली, चंद्रगुप्त प्रथम जिन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की, चंद्रगुप्त द्वितीय जिन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की, समुद्रगुप्त जिनको भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी जाती है। ये तीनों जो है वो याद होने चाहिए अच्छे तरीके से कि इनको किस नाम से भी जाना जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, चंद्रगुप्त प्रथम के बाद गुप्त साम्राज्य की बागडोर किसने संभाली थी? किसके बाद बात कर रहे हैं? चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में बात कर रहे हैं कि जिन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। इनके बाद जो गुप्त साम्राज्य था उसकी बागडोर किन्होंने संभाली थी, किसने संभाली थी, यह आपसे यहां पर प्रश्न पूछा गया है। तो किसने संभाली थी? समुद्रगुप्त ने। ऑप्शन सी यहां पर क्या होगा? करेक्ट होगा। समुद्रगुप्त वही प्रश्न आपके सामने यहां से निकल कर आ रहा है कि प्रयाग प्रशस्ति में इनकी उपलब्धियों का क्या है वर्णन है, इनकी विजय जो इन्होंने हासिल की थी उनका वर्णन है। यहां पर श्रीगुप्त आप श्रीगुप्त आपको दिख रहा है जो कि गुप्त वंश का संस्थापक माना जाता है। क्या है? संस्थापक। वैसे वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है किसको? चंद्रगुप्त प्रथम, जो कि एक गुप्त वंश का महान शासक, महान सम्राट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस युग को प्राचीन भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है? सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोल सकते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट बोल सकते हैं कि भारत, प्राचीन भारत का स्वर्ण युग किस युग को कहा जाता है? तो किस युग को कहा जाता है? गुप्त साम्राज्य को कहा जाता है जो चौथी शताब्दी में था। ऑप्शन ए क्या होगा यहां पर? करेक्ट होगा। देखिए इनके प्रशासनिक, इनकी आर्थिक, राजनीतिक जो गतिविधियां थी उनके आधार पर प्राचीन भारत का स्वर्णयुग कहा जाता है गुप्त साम्राज्य के युग को। और गुप्त साम्राज्य के जो शासक थे ना, इन्होंने लगभग लगभग संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप पर विजय हासिल कर ली थी। संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप को अपने कब्जे में कर लिया था। ठीक है, किन्होंने? गुप्त साम्राज्य के शासकों के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, चौथी शताब्दी की शुरुआत में गुप्तों ने रिक्त स्थान में एक छोटा सा साम्राज्य स्थापित किया था। कौन सी शताब्दी की बात कर रहे हैं? चौथी शताब्दी की बात कर रहे थे कि चौथी शताब्दी की जो शुरुआत हुई थी ना, उस समय जो गुप्त थे उन्होंने कहां पर एक छोटा सा साम्राज्य स्थापित किया था। तो कहां पर किया था? मगध में। ऑप्शन डी यहां पर क्या होगा? करेक्ट होगा। यहां पर मगध में श्रीगुप्त नामक शासक ने किसकी स्थापना की थी? गुप्त वंश की स्थापना की थी। गुप्त वंश की स्थापना की थी। उसके बाद जो महत्वपूर्ण शासक हुए आपके चंद्रगुप्त प्रथम हुए, जिन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। फिर आपके समुद्रगुप्त हुए, जिनको भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी जाती है। और इसके बाद महत्वपूर्ण आपके चंद्रगुप्त द्वितीय, जिन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है कि विक्रमादित्य किस प्रसिद्ध शासक का एक अन्य नाम है? वही प्रश्न, क्योंकि इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ना, वो ज्यादा नहीं, एक छोटा सा टॉपिक है और घुमा फिराकर वही चीजें आपके सामने हैं जो गुप्त साम्राज्य से महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं, वो इसी प्रकार से आपके सामने हैं, जो कि बहुत सारे एग्जामों में पूछे गए हैं। तो इसमें विक्रमादित्य की उपाधि जो है वो किस शासक के द्वारा धारण की गई या एक शासक का अन्य नाम है, तो किसका है? चंद्रगुप्त द्वितीय का। ऑप्शन बी यहां पर क्या होगा? करेक्ट होगा। लेकिन यहां पर एक चीज और आपको ध्यान रखनी है कि चंद्रगुप्त द्वितीय से पहले किस शासक के द्वारा विक्रमादित्य की उपाधि धारण की गई। तो हम चलते हैं सत्तावन ईसा पूर्व। सत्तावन ईसा पूर्व की बात है। शकों पर विजय के उपलक्ष्य में जो शक शासक थे उन पर विजय के उपलक्ष्य में एक उज्जैन का शासक था, उज्जैन का एक शासक था जिसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। किससे पहले? चंद्रगुप्त द्वितीय से पहले। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय से पहले जो विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी वो सत्तावन ईसा पूर्व है, शकों पर विजय के उपलक्ष्य में उज्जैन के एक शासक ने धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बाणभट्ट किस राजा के दरबारी कवि थे? जो बाणभट्ट थे वो किस राजा के दरबारी कवि थे? तो वे थे हर्षवर्धन के। ऑप्शन ए क्या होगा यहां पर? करेक्ट होगा। जो हर्षवर्धन शासक था उसका दरबारी कवि था बाणभट्ट। और बाणभट्ट ने एक तो कादंबरी और एक हर्षचरित, दो ग्रंथ लिखे थे। कादंबरी और हर्षचरित नामक दो पुस्तक बोल सकते हैं उन्होंने लिखी थी। किसने? बाणभट्ट ने। अब यहां पर हर्षवर्धन के बारे में बात करें तो हर्षवर्धन ने एक तो लिखी थी प्रियदर्शिका, प्रियदर्शिका, एक रत्नावली और एक नागानंद नामक तीन नाटक लिखे थे। तीसरा कौन सा है? नागानंद। ठीक है, नागानंद। प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद तीन नाटक लिखे थे। किसके द्वारा? हर्षवर्धन के द्वारा लिखे गए थे। साथ ही बात करें बाणभट्ट ने कादंबरी और हर्षचरित नामक दो किताबें लिखी थी, दो ग्रंथ लिखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था? हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत कौन आया था, ये आपसे यहां पर प्रश्न पूछा गया है। तो कौन आया था? एक चीनी यात्री था जिनका नाम था हेनसांग, चीनी यात्री था, ठीक है। इस चीनी यात्री हेनसांग को यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? यात्रियों का राजकुमार। दूसरा इसको कहा जाता है वर्तमान शाक्य मुनि। क्या कहा जाता है? वर्तमान शाक्य मुनि भी हेनसांग को कहा जाता है, जो कि एक चीनी यात्री था जो हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान भारत आया था। अब प्रश्न ये उठता है कि इसका उद्देश्य क्या था भारत आने का? तो इसके दो उद्देश्य थे महत्वपूर्ण। एक तो था कि नालंदा विश्वविद्यालय में ये पढ़ने आया था। क्या आया था? नालंदा विश्वविद्यालय में ये पढ़ना आया, पढ़ने आया था। और दूसरा था कि बौद्ध धर्म, जो बौद्ध धर्म था उसके जो बौद्ध ग्रंथ थे उन ग्रंथ का ये संग्रह करने के लिए भारत आया था। ये दोनों जो महत्वपूर्ण पॉइंट है ये आपको पता होने चाहिए कि जो हेनसांग था, जो चीनी यात्री था, वो किसके शासनकाल में भारत आया? हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। हेनसांग को यात्रियों का राजकुमार और वर्तमान शाक्य मुनि कहा जाता है। हेनसांग को भारत आने के पीछे उद्देश्य था, वो एक तो नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने आया था और दूसरा था कि उसने जो बौद्ध ग्रंथ हैं उन बौद्ध ग्रंथों का ये संग्रह करने के लिए उसी उद्देश्य से भारत आया था। ठीक है, चीजें क्लियर। चलिए अगला प्रश्न देखिए। रवि कीर्ति का ऐहोल शिलालेख, रवि कीर्ति का ऐहोल शिलालेख पुलकेशिन द्वितीय की रिक्त स्थान पर विजय के बारे में विस्तार से वर्णन करता है। किस पर विजय हुई थी? हर्ष पर। ऑप्शन बी यहां पर क्या होगा? करेक्ट होगा। पहला पॉइंट क्लियर। अब देखिए इस ऐहोल शिलालेख के बारे में बात करें तो यह रवि कीर्ति के द्वारा संस्कृत भाषा में लिखा गया था। किस भाषा में लिखा गया था? संस्कृत भाषा में लिखा गया था। रवि कीर्ति का ऐहोल शिलालेख संस्कृत भाषा में लिखा गया था। और इस ऐहोल शिलालेख में जो वातापी के चालुक्य शासक थे, ठीक है, उनके प्रारंभिक इतिहास, कौन सा इतिहास? प्रारंभिक इतिहास, साथ में पुलकेशिन द्वितीय ने जो विजय प्राप्त की थी उस विजय का इसमें उल्लेख है। किसमें? ऐहोल शिलालेख में, जिसकी जो निर्माण है लिखा था जिसने, रवि कीर्ति ने लिखा था, और किस भाषा में लिखा था? संस्कृत भाषा में लिखा था। साथ में जो पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को हराया था, पुलकेशिन द्वितीय ने जो विजय प्राप्त की थी हर्षवर्धन पर, उस विजय के बारे में इस ऐहोल शिलालेख में विस्तार से वर्णन किया गया है। तो ये प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है कि किस में, किस शिलालेख में रवि कीर्ति वाले जो शिलालेख हैं कि किस शिलालेख में पुलकेशिन द्वितीय की हर्षवर्धन पर विजय का उल्लेख मिलता है, तो वो कौन सा है? रवि कीर्ति का ऐहोल शिलालेख, जो कि संस्कृत भाषा में लिखा गया है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखिए। हर्षवर्धन निम्नलिखित में से किस वंश से संबंधित था? इंपोर्टेंट प्रश्न है जो हर्षवर्धन है, जिसके समय चीनी यात्री हेनसांग भारत आया था, वो किस वंश से संबंधित है, यह आपसे यहां पर प्रश्न पूछा गया है। तो ये है पुष्यभूति वंश से संबंधित। ऑप्शन ए क्या होगा यहां पर? करेक्ट होगा। देखिए पुष्यभूति वंश को वर्धन वंश के नाम से भी जाना जाता है। किस वंश से? वर्धन वंश के नाम से भी जाना जाता है। हर्षवर्धन के बारे में बात करें तो ये थे पुष्यभूति वंश के शासक थे प्रभाकर वर्धन। कौन थे? प्रभाकर वर्धन। उस प्रभाकर वर्धन के ये पुत्र थे कौन? हर्षवर्धन। ठीक है, तो वंश कौन सा है? पुष्यभूति या, या तो आपको ऑप्शन में मिलेगा या फिर वर्धन वंश मिलेगा, दोनों में से एक मिलेगा, दोनों आपको नहीं मिलने वाले, क्योंकि पुष्यभूति वंश को ही किस नाम से भी जाना जाता है? वर्धन वंश के नाम से जाना जाता है। साथ में बात करें कि जो हर्षवर्धन है वो 606 ईस्वी में किस पर बैठा था? थानेश्वर की गद्दी पर बैठा था। किसकी गद्दी पर? थानेश्वर का शासक बना था, या बोल सकते हैं थानेश्वर की गद्दी पर बैठा था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। प्रयाग प्रशस्ति में हमें रिक्त स्थान की उपलब्धियों के बारे में जानकारी मिलती है। प्रयाग जो प्रशस्ति है, जिसकी हमने शुरुआत से ही चर्चा करते आ रहे हैं इस वीडियो में, कि उसमें गुप्त जो शासक थे उनकी उपलब्धियों के बारे में जानकारी मिलती है, लेकिन यहां पर आपसे किसी एक शासक के बारे में पूछा गया है कि किस शासक के बारे में जानकारी प्रदान करता है, जो हमने पहले प्रश्न में किया था कि समुद्रगुप्त। ऑप्शन डी हमारा यहां पर क्या होगा? करेक्ट होगा कि प्रयाग प्रशस्ति हमें समुद्रगुप्त की उपलब्धियों के बारे में जानकारी प्रदान करती है। देखिए यहां पर आपके सामने श्रीगुप्त एक ऑप्शन है जो कि गुप्त वंश का क्या था? संस्थापक। गुप्त वंश का क्या था? संस्थापक। इसके बाद चंद्रगुप्त प्रथम, जिन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। साथ में बात करें तो ये गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक भी माने जाते हैं। अशोक के बारे में हमने पढ़ा था जब हमने मौर्य वंश के बारे में बात की थी कि कलिंग युद्ध किया था, कलिंग विजय हासिल की थी। उसके बाद इनसे संबंधित एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने उस समय बताया था कि इन्होंने युद्ध घोष की नीति को त्याग दिया था। कौन सी नीति को? युद्ध घोष की नीति को, कि अब मैं युद्ध नहीं करूंगा। इन्होंने धर्म का मार्ग अपना लिया था, कहने का मतलब धम्म नीति को अपना लिया था। तो यहां पर जो आपका प्रश्न था समुद्रगुप्त से संबंधित, जिनको भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी गई थी, किसके द्वारा दी गई थी? विसेंट स्मिथ के द्वारा यह संज्ञा प्रदान की गई थी और इनको प्रयाग प्रशस्ति में 100 युद्धों का विजेता भी बताया गया है। अगला प्रश्न देखिए, कुषाण शासकों की विशाल प्रतिमाएं माट में एक मंदिर में स्थापित पाई गई है। कुषाण शासकों की जो विशाल प्रतिमाएं हैं वो माट में एक मंदिर में स्थापित पाई गई है। वह राज्य निम्नलिखित में से कौन सा है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना, एक बार फिर से पढ़ लीजिए कि जो कुषाण शासक थे उनकी जो विशाल प्रतिमाएं थी वो माट में एक मंदिर में क्या की गई, स्थापित पाई गई थी एक मंदिर में। और वह राज्य निम्नलिखित में से कौन सा है? तो वो राज्य आपका उत्तर प्रदेश। ऑप्शन बी यहां पर क्या होगा, करेक्ट होगा। और उत्तर प्रदेश में कहां पर? मथुरा में। ठीक, कहां पर? मथुरा में। किसकी? कुषाण शासकों की विशाल प्रतिमाएं एक मंदिर में स्थापित की गई और वो मंदिर कहां पर है? मथुरा, उत्तर प्रदेश में। तो ये प्रश्न थे महत्वपूर्ण प्रश्न जो गुप्त साम्राज्य से संबंधित हैं, जो बार-बार आपके एग्जामों में देखने को आपको मिलते हैं और अच्छे तरीके से हमने इस क्लास को कवर किया है। आशा ये क्लास आपको अच्छे तरीके से पसंद आई होगी। तो इसी प्रकार से हम जो डेली टॉपिक वाइज कर रहे हैं तो शानदार तरीके से, ताकि जो टॉपिक है वो आपका अच्छे तरीके से क्लियर हो सके, हो सके। कोई भी पर्सन ऐसा नहीं छूटे जो एग्जामिनर पर्सन बनाए और आपकी पहुंच से दूर रह जाए, ऐसा नहीं होना, क्योंकि हम वो पर्सन कर रहे हैं जहां एग्जामिनर पर्सन बनाता है कि किस प्रकार से कौन से टॉपिक से कहां पर पर्सन बना सकता है, उसी पर्सन को मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं। यदि आपको ये क्लास पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आपका कोई भी प्रश्न है, कोई भी डाउट है, किसी भी टॉपिक को लेकर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करना न भूलें। धन्यवाद।